नमर चार दोस्तो हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है कैसे हैं आप सब आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे जो दीदी भीया हमारे चैनल पे नए हैं फिलीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए लाइक करना ना भूलिएगा तो दोस्तो आज घर का सारा का सब्सक्राइब कर लगाई तक सूट की हूँ आप सब देखना और आप सब को अच्छा लगेगा आप लगाई जगड़ा का वीडियो है मसनस्ते मसनस्ते तो दोस्तो आज पूरा वीडियो बिना तयार हुए बनाई हूँ ऐसे तो गुंजन कह रही ममी बिंदी नहीं तो सब लोग पीछे पीछे जा रही हमारे तो घर का सारा काम करते हैं बस्तो राख और मिट्टी से बरतन माज रहे हैं इतना सारा बरतन माज तो बहुत अच्छे से साफ हो जाता है और आधा गंटा हो गया हमें माजते हुए अभी देखना है कितना टाइम लगेगा वे लो अधार करते हुए साफ नहीं हो रहा है तो लगभश पूरा साप कर चुकी हूं थोड़ा और बाकी हसाब करने में कपड़ा भी उधर दूलिके रख़जी हूं अभी तो सामान तब दिखरा हुआ है तो देखिए दोस्तों इतना सारा कपड़ा मैं धूलिके रख्थी हूं अभी आधा कपड़ा दुली हूं आधा बाकी हूं तो एक दिन के लिए कहीं चले जाओ तो कपड़ा का ढ़ेर लग जाता है तो कोशिश कर रहे हैं जो खालकू कपड़ा है स्वेटर और सबका पहनने वाला एक दो निखालेंगे बाकी रख देंगे कपड़ा जादा तुने म बरतन अजीव लग रहा है तो इसना सारा बरतन माज दीव में अब थोड़ा सा यह जो राखी दिखरा हुआ है राखी को हम उठा लेते हैं वह साथ में मिट्टी भी है खेत में हम फैकेंगे राख को तो यहां का जगाते हैं इह पी अलाव जलाया जाता है तो देखने में बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा पानी डालती हूं और बिखर देया तक तो चलती हूं राख उठा लेती हूं तो यहां पर राख को भर जो बाकी जला नहीं हुआ है खरफतवार, तो उसको निकाल दी हूँ, यह राख डाल देंगे खिचन गाडन में, तो एक साथ में दो गाम हो गया, अब यहीं से निकालते हैं बीया को, बीया मैं जामने के लिए बहुत दिन से रखी हुई हूई, जो जमता है निकाल के बो दे जो नहीं जमता है इसी में रहने देती हूई, तो देखते हैं कितना बीया जमा है, तो इतना सारा बीया है, यह जम नहीं रहा है, लगता है यह भीया खराब है, तो वापस उसी में हम फिर रख देते हैं, तो दोस्तों वापस उसी गड़्धे में दबा दी हूँ, और जो खर पतवार है बाकी यहीं पे रख देते हैं साम को फिर जलाया जाएगा इसी पे आज में डाल देते हैं इधर साइड बाकी बीया भी बोए हैं तरोई, निनुवा, करेला तो इससे देशी खाद भी हो जाता है राख से अलाव भी ताप लेते हैं अब चलती हूँ बर्त, तो पहले बर्तन को धुल लेते हैं फिर सामान सारा यहां करकट करते हैं दिख्वा है तो दोस्तों पूरा बर्तन धुल चुकी हूँ, दोचार बर्तन बाकी है धुलने को, बहुत मिश्क्ते लगी हुई थी, तो साफ कर्ट बाकी को भी साफ से धुल, तो देखिए दोस्तों कुछ इस तरह बर्तन हमारा साफ हो गया, दार लगा थो कड़ाही में, और यह कुकर सब माच दी हैं, बच्चे सब स्कूल चले गए, यहां पर बर्तन ले चलते हैं, एक ऐसे रखेंगे, दोस्तों यहां साघी फेला रही हुँ, दो बार इसको हम पहन के गए थे, एक ठंड के मौसम में साधी में गए थे, तो गंदा नहीं था उतना, भूली नहीं थी, तो किसो ची भूल देते हैं दो बार, पहन धूप तो अब इस समय जादा तेजी से, तो पूरा कपड़ा फेला देते हुँ, और इधर भाग रहा है, यह सिलकन का कपड़ा है, तो दोस्तों, पूरा कपड़ा फेला दी हुँ, इधर साइब पूरा, और यहां सिलेकर यहां तक, तो पूरा जगा बातिक नहीं था, कुछ पाउधे पे फेला दी हुँ, वहां पर, तो दोस्तों, मसाला वाला चिप्स बनाने जा रहे हैं, इसमें मसाला मैं कूटके डाली हुँ, लाल मिर्ची, जीरा, काली मिर्ची, नमाक, तो आफ सब को मैं सोची दिखा दूँ, तो इसका टेस्ट कुछ अलग हो जाता है, सादा वाला चिप्स नहीं बना रही हैं, मसाला बना रही हैं, तो पानी को गरम कर ली हुँ, हम पूरा चार किलो आलू काट लिए हैं, तो यहां पर डाल रहे हैं, थोड़ा सा उबालेंगे, नमाक, मसाला अच्छी तरह से घुल गया है, ठाली से ढख देते हैं, ठाली रहेगा तो पानी में डूबर रहेगा ये, तो इसक बना पर चार पाई पे डाल रही हैं, तो अभी दूसरे चार पाई पे डालेंगे, पहले पानी को निकल जाने देते हैं, क्योंकि इस में चिपस में पानी भी है, तो दूसरे कपड़े पे फैलाना पड़ेगा, तो दोस्तों सारा काम करके फाइनल कर दी हैं, यहां पोचा बरतन जावी पोचा सब हो गया है दोस्तों यहां मुर्गे का लगाई हो रहा है गुंजन बोली हम दिखा देते हैं यह सब पूल से आ गये हैं पढ़के तो किसका हार जीत होता है पता नहीं यहां लग रहे हैं तो भी लगाई जारी है और यह हमें इसा रहता है जब भी आख लगाई कर रहे हैं तो टरब से इतना सारा लग रहे हैं और पता नहीं क्या दुस्मनी है इन सब में तो देखिये कुछी इस तरह लगाई लग रहे हैं यह देखिये काट देते हैं एक दूसरे को पंख्र दिनोच दिया दोस्तो यहां पर कपड़ा को फोल्ड कर रही हूं जो मैं धुली थी सुबा इस टाइन तूख गया है तो उठा के रख रहे हैं तो दोस्तो पूरा कपड़ा मैं रख दी हूं बाती जो तूखा नहीं है वहीं पर फोल्ड दी हूं तो दोस्तों का टाइम हो गया है यहां अपना अपना दिस्तरा गुजन सीचर लगा रही है सब रख दी हैं नीचे उठा के रख रही हैं नद्दीक ले आओ तो पिरिंगी है दिखाओ यहां यहापे तो यहां फिरिंगी नचा रही है देखिए है यह कान का तबस है वही नाच रहा है गोल-गोल एक डो बहने बोली है संगीता जी अब भी आपका गैस ठीज नहीं रखा गया है क्या करें हम कीचन बनवा भी नहीं सकते हैं कि आप पर सेनल कीचन बनवा लुड़ कहीं तो देखा जाए कि कभी जीवन में होगा हमारे हमारे राज में नहीं होगा तो चंदन के राज में होगा तो बनवाएंगे वो अपना हमार तो जैसे तैसे कट जाएगा दोस्तों दो वक्त के रोटी में तलास रहता है बस दिन में मिल जाए खाना यही सब बड़ी बात है और दवा मिल जाए तो किचन अब यह से रहेगा अब बहुत परिसान हो गई मै अब इस अब स्वार नहीं कि चनल सही से सथ करना जो हो कर भी तो ओ गया तो यह बाल में कंगी कर ली आज पूरा वीडियो बिना कंगी किये और बिंडी भी नहीं लगाइगा बींडी? कल एक पत्ता बींडी मंगाई थी हकल ही मंगाई थी आज आज अछली निकाल की फैख दी नोसके हमारा बिंडी आज़ी जमाने हैं नहीं कि अईसे काती है बोलती है नहीं तो मेरे आनज़ी का बाल बड़ा हो रहा है बड़ा हो गया अभी छिलवाना बाटी है अपर गर्मीर के मरसम में जब कणता धूब होगा तो छिला देंगे गुंजन को है गुंजन बड़ी हो गई तो मेरा अंजली का भी देखिया चोटी ढूंग गया तो दोस्तो आज का वीडियो आप सुपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना और आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सुपको अच्छा लगा होगा पहली बार अपने चैनल पर जगड़ा वाला वीडियो डाले हैं वो भी इंसान नहीं जगड़ा कर रहे हैं जानमार त डाल दी हूँ अंजली तो नहाई बाल में कंगिरी नहीं की तो दोस्तो एक दिन में दो वीडियो में बना ली थी तो वीडियो में कोई गलती होगा तो माप करना मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों